आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं धारणा सचदेव। सबसे पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर इंदौर की दो रामसर साइटों पर तालाब संरक्षण का वर्चुअली किया निरीक्षण। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने विश्व पर्यावरण दिवस पर मिशन लाइफ के राज्य स्तरीय कार्यक्रम का भोपाल में किया शुभारंभ। विधानसभा निर्वाचन 2023 को लेकर निर्वाचन सदन मध्यप्रदेश ने की तैयारियाँ शुरू, राज्य स्तरीय मास्टर ट्रेनर्स प्रशिक्षण कार्यक्रम की हुई शुरुआत। और मौसम विभाग ने प्रदेश के कुछ जिलों में अगले 24 घंटे में ओले बारिश का अलर्ट किया जारी। इंदौर, ग्वालियर समेत करीब 20 जिलों में हल्की बारिश के आसार। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने कहा है कि गरीब और विकासशील देश कुछ विकसित देशों की गलत नीतियों की कीमत चुका रहे हैं और भारत ऐसे विकसित देशों के साथ जलवायु न्याय के विषय को मजबूती से उठाता रहा है। श्री मोदी ने आज नईदिल्ली में विश्व पर्यावरण दिवस कार्यक्रम में एक वीडियो संदेश में यह बात कही। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि उन्नत देशों के विकास का मॉडल लंबे समय तक विरोधाभासी रहा है और इसी मॉडल के अंतर्गत इन देशों की सोच पर्यावरण संरक्षण से पहले स्वयं का विकास करने की रही है। प्रधानमंत्री ने कहा कि भारत अपने विकास के लिए किसी अन्य क्षेत्र की तरह ही बड़े पैमाने पर पर्यावरण संरक्षण पर ध्यान केंद्रित कर रहा है। आयोजन के दौरान अमृत धरोहर कार्यान्वयन रणनीति और तटीय क्षेत्रों और मूर्त आय के लिए सदाबहार वन रोपण पहल का शुभारंभ किया गया। इंदौर के यशवंत सागर और सिरपुर तालाब सहित रामसर साइट में शामिल 75 स्थानों को जन भागीदारी से विकसित किया जाएगा। ऐसा नहीं है कि ये साइटें विकसित नहीं हैं, लेकिन इन्हें और अधिक विकसित किया जाएगा। यह बात प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर सिरपुर तालाब साइट के वर्चुअल निरीक्षण के अवसर पर कही। प्रधानमंत्री के वर्चुअली संबोधन को सुनने के लिए सांसद शंकर लालवानी, महापौर पुष्यमित्र भार्गव भी सिरपुर तालाब साइट पर मौजूद थे। प्रधानमंत्री ने कहा कि गत नौ वर्षों में ग्रीन एनर्जी को लेकर बहुत काम हुआ है। सोलर प्लांट, एलईडी बल्ब से पर्यावरण संरक्षण तो हुआ ही है, बिजली के बिल में भी कमी आई है। पिछले नौ वर्ष में रामसर साइट की संख्या तीन गुना हो गई है। अमृत धरोहर योजना के अंतर्गत सभी रामसर साइट को जन भागीदारी के माध्यम से विकसित किया जाएगा। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने विश्व पर्यावरण दिवस पर पर्यावरण सुरक्षा और संरक्षण के प्रति जन जागृति के लिए मिशन लाइफ के राज्य स्तरीय कार्यक्रम का भोपाल में शुभारंभ किया। कार्यक्रम में मुख्यमंत्री ने कहा है कि भौतिक प्रगति की अंधी चाह से बड़े संसाधनों के शोषण ने प्राकृतिक संतुलन को बिगाड़ दिया है।
कार्यक्रम से प्रदेश के सभी बावन जिले वर्चुअली जुड़े। मुख्यमंत्री ने राज्य जलवायु परिवर्तन कार्य योजना और प्रदेश के सात स्मार्ट शहर भोपाल, इंदौर, उज्जैन, ग्वालियर, जबलपुर, सतना और सागर के क्लाइमेट एक्शन प्लान पुस्तिकाओं का विमोचन किया। साथ ही प्रदेश की तीन नवीन रामसर साइट्स सिरपुर वेटलैंड इंदौर, यशवंत सागर इंदौर और सांख्य सागर शिवपुरी के प्रमाण पत्र भी संबंधित पदाधिकारियों को प्रदान किए। राज्य में विभिन्न विभागों द्वारा एक लाख पचहत्तर हजार कार्यक्रम मिशन लाइफ की थीम पर अब तक किए जा चुके हैं। श्री चौहान ने भोपाल, विदिशा, रायसेन और सीहोर जिले के लाइफ वॉलंटियर्स युवाओं को परिचय पत्र और प्रशिक्षण पुस्तिका भेंट की। इस मौके पर मुख्यमंत्री श्री चौहान ने मध्यप्रदेश वार्षिक पर्यावरण पुरस्कार भी प्रदान किए। विश्व पर्यावरण दिवस पर विभिन्न जिलों में भी कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। आगरमालवा में विभिन्न स्वास्थ्य केंद्रों पर जागरूकता रैली आयोजित की गई। देवास जिले में पांच जून से बीस जून तक पौधारोपण का अभियान चलाया जाएगा। अशोकनगर के मुंगावली में आज विभिन्न जागरूकता कार्यक्रम आयोजित किए गए। धार जिले में पर्यावरण जागरूकता और बीजारोपण से वृक्षारोपण अभियान की शुरुआत हुई। नीमच जिले में भी आज विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जा रहा है।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot com पर या ए I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद बुलेटिन में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। विधानसभा निर्वाचन 2023 को लेकर निर्वाचन सदन मध्यप्रदेश ने तैयारियाँ शुरू कर दी हैं। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी अनुपम राजन ने आज से पांच दिन तक चलने वाले राज्य स्तरीय मास्टर्स ट्रेनर्स प्रशिक्षण कार्यक्रम का शुभारंभ किया। राष्ट्रीय स्तर के मास्टर ट्रेनर्स द्वारा आरसीवीपी नरोन्हा प्रशासन अकादमी और राष्ट्रीय तकनीकी शिक्षक प्रशिक्षण एवं अनुसंधान संस्थान में थीम वॉइस प्रशिक्षण दिया जा रहा है, जो 9 जून तक चलेगा। उप मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी ने बताया कि प्रशिक्षण प्राप्त करने के बाद सभी राज्य स्तरीय मास्टर ट्रेनर्स को आयोग द्वारा 19 जून से 15 जुलाई के बीच दो दिवसीय प्रशिक्षण India International Institute of Democracy and Election Management Delhi में दिया जाएगा। प्रशिक्षण प्राप्त करने के बाद राज्य स्तरीय मास्टर ट्रेनर्स द्वारा जिला स्तरीय मास्टर ट्रेनर और विधानसभा स्तरीय मास्टर ट्रेनर का प्रशिक्षण दिया जाएगा। लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय शारीरिक शिक्षा संस्थान ग्वालियर का नवा दीक्षांत समारोह 6 जून को साय छह बजे से केंद्रीय मंत्री युवा मामले एवं खेल मंत्रालय और सूचना एवं प्रसारण ग्वालियर मंत्रालय भारत सरकार की अध्यक्षता में संपन्न होगा। दीक्षांत समारोह में वर्ष 2017 से 2022 तक के तीन हजार इक्यावन उत्तीर्ण छात्र छात्राओं को उपाधि प्रदान की जाएगी। प्रत्येक वर्ष के बीपीएड और एमपीएड पाठ्यक्रम के सर्वोच्च अंक प्राप्त करने वाले कुल 12 विद्यार्थियों को गोल्ड मेडल से सम्मानित किया जाएगा। इसमें लगभग 450 छात्र छात्राओं ने अपना पंजीयन करवाया है।
मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बाईस हजार किसानों द्वारा एक करोड़ बीस लाख पौधे लगाने के अभियान का आज शुभारंभ किया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री श्री चौहान ने कहा है कि अपने जन्मदिन, वैवाहिक वर्षगांठ, परिजन की स्मृति और जीवन की अन्य उपलब्धियों पर पौधे लगाकर और उनकी देखरेख की जिम्मेदारी लेकर प्रकृति को हरा भरा बनाए रखने में अपना योगदान दे सकते हैं। मुख्यमंत्री श्री चौहान नर्मदापुरम जिले के सिवनी मालवा के आवली घाट में कृषक और नर्मदा संरक्षण संकल्प अभियान का वर्चुअल शुभारंभ कर रहे थे। उल्लेखनीय है कि माखन नगर, इटारसी, डोलरिया, नर्मदापुरम, सीहोर, रेहटी और भैरुंदा के बाईस हजार किसानों द्वारा अपने खेतों में अभियान चलाकर पौधारोपण किया जाएगा। अब बात मौसम की। मौसम विभाग ने प्रदेश के कुछ जिलों में अगले 24 घंटों में ओले बारिश का अलर्ट जारी किया है। विभाग के अनुसार इंदौर संभाग के बुरहानपुर, खरगोन, अलीराजपुर, बड़वानी, झाबुआ और धार में ओलावृष्टि हो सकती है। वहीं इंदौर, ग्वालियर समेत करीब 20 जिलों में बूंदाबांदी या हल्की बारिश हो सकती है। मौसम विभाग के अनुसार पश्चिमी विक्षोभ की सक्रियता के कारण प्रदेश में यह स्थिति बन रही है। वेस्टर्न डिस्टर्बेंस एक्टिव होने से प्रदेश में पिछले दो तीन दिन से बारिश और ओले गिरने की स्थिति बनी हुई है। मौसम विभाग के अनुसार भोपाल, सीहोर, बड़वानी, देवास, मंदसौर, नीमच, भिंड, श्योपुर कला, अनूपपुर, छिंदवाड़ा, सिवनी, मंडला, सागर और टीकमगढ़ में बारिश हो सकती है। वहीं इंदौर संभाग के बुरहानपुर, खरगोन, अलीराजपुर, बड़वानी, झाबुआ और धार में ओले गिरने के आसार हैं। मौसम वैज्ञानिकों ने दूसरे सप्ताह में भी बारिश आंधी का दौर चलने का अनुमान जताया है। मानसून 20 जून या उसके बाद ही प्रदेश में एंट्री करेगा। अब कुछ समाचार संक्षेप में। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आज नर्मदापुरम जिले की सिवनी मालवा के आवली घाट में रुपई एग्रो फाउंडेशन प्राइवेट लिमिटेड द्वारा आयोजित विशाल कृषक और नर्मदा संरक्षण संकल्प अभियान में एक करोड़ बीस लाख पौधे लगाने के अभियान का वर्चुअल शुभारंभ किया। श्री सदगुरु कबीर साहेब का 626वां प्रकट उत्सव कबीर मंदिर कोली मोहल्ला मूसाखेड़ी इंदौर में कल हर्षोल्लास के साथ मनाया गया। इस अवसर पर शाम चार बजे कलश यात्रा निकाली गई, जिसमें बड़ी संख्या में समाजजनों ने भाग लिया। विश्व पर्यावरण दिवस पर भोपाल मंडल में विभिन्न कार्यक्रम आयोजित किए गए। प्लास्टिक मुक्त रेल परिसर बनाने चलाया गया जागरूकता अभियान और जबलपुर रेल मंडल द्वारा भी इस अवसर पर अनेक कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर।
प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी ने विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर इंदौर की दो रामसर साइटों पर तालाब संरक्षण का वर्चुअली किया निरीक्षण। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने विश्व पर्यावरण दिवस पर मिशन लाइफ के राज्य स्तरीय कार्यक्रम का भोपाल में किया शुभारंभ। विधानसभा निर्वाचन 2023 को लेकर निर्वाचन सदन मध्यप्रदेश ने की तैयारियाँ शुरू। राज्य स्तरीय मास्टर ट्रेनर्स प्रशिक्षण कार्यक्रम की हुई शुरुआत। और मौसम विभाग ने प्रदेश के कुछ जिलों में अगले 24 घंटे में ओले बारिश का अलर्ट किया जारी। इंदौर, ग्वालियर समेत करीब 20 जिलों में हल्की बारिश के आसार। इस बुलेटिन में इतना ही। दीजिए इजाजत। नमस्कार।